Hello everyone, thank you so much for supporting me. चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा biochemistry का सेकंड लेक्चर। हमने अपने लास्ट लेक्चर के अंदर एटम्स के बारे में पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे बॉन्डिंग के बारे में, और बॉन्डिंग के लिए हमारे टॉपिक का जो नाम रहेगा वो रहेगा bonds and stability of molecules. Molecules की स्टेबिलिटी बॉन्ड्स की वजह से होती है। चलिए बात करते हैं पिछले लेक्चर से हमने क्या कुछ सीखा है। अगर आप पिछले लेक्चर के ऊपर ध्यान दें तो हमें पिछले लेक्चर में एक इंपॉर्टेंट बात जो पता चली वो ये कि कोई भी एटम होगा उस एटम के न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स होते हैं और न्यूट्रॉन्स होते हैं। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन न्यूक्लियस में है और इलेक्ट्रॉन्स इनके चारों तरफ घूमते रहते हैं, अपने ऑर्बिट्स के अंदर ये घूमते रहते हैं। अब अगर हम कार्बन एटम की बात करें तो कार्बन एटम के अंदर टोटल छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और छह इलेक्ट्रॉन्स में से आपको मैं बता दूं कि दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उन्हें कहते हैं कोर इलेक्ट्रॉन्स, बाकी के जो चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उन्हें कहते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स। यहां पर ये वाला इलेक्ट्रॉन और ये वाला इलेक्ट्रॉन, ये कोर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इनको कहते हैं कोर इलेक्ट्रॉन्स। और जो कोर इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो बॉन्डिंग के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करते। इसके अलावा बचे चार इलेक्ट्रॉन्स, इन्हें कहते हैं वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स। और जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं बॉन्डिंग में वही पार्टिसिपेट करते हैं। इसलिए कार्बन के पास में टोटल चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है, वन टू थ्री फोर, तो कार्बन जो है वो चार बॉन्ड्स बना सकता है। ये बात समझ में आ गई। यहां से हमें क्या कॉन्सेप्ट लेना है कि हर एटम के पास में जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन बॉन्डिंग के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं, कोर इलेक्ट्रॉन्स है वो बॉन्डिंग के अंदर पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। इसलिए अब हम बॉन्डिंग के ऊपर आते हैं और बॉन्डिंग के अंदर सबसे पहले हम पढ़ेंगे बायोलॉजिकल सिस्टम का सबसे strong bond, that is covalent bond. तो हमारी आज की क्लास में हम COVALENT BOND डिस्कस करने वाले हैं। सो आप हेडिंग डाल सकते हैं COVALENT bonds. अब ये देखिए COVALENT BONDS क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, ये सब बात करेंगे अपन। मान लीजिए कि कोई एक एटम है, एटम ए, और इस एटम ए के पास एक इलेक्ट्रॉन है। होने को तो देखो बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, डिपेंड करता है कौन सा एटम है, तो उसके अकॉर्डिंग एटम्स के पास इलेक्ट्रॉन्स होंगे। और सपोज करिए कि एक एटम है बी एटम और इसके पास में भी एक इलेक्ट्रॉन है। अगर ये दोनों के दोनों एटम अपने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करें तो यहां बनता है एक बॉन्ड। और ये बॉन्ड क्यों बना? <clears throat> इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग की वजह से। इस बॉन्ड को हम कहेंगे COVALENT BOND। यानी अब हम दिखा सकते हैं कि ए और बी दोनों ने मिलकर के COVALENT BOND बनाया है, COVALENT BOND। और COVALENT BOND का मतलब यह हुआ due to sharing of electrons, due to share of electrons. Electrons को शेयर किया है इसलिए COVALENT BOND बना है। यहां पर जो इलेक्ट्रॉन्स शेयर हो रहे हैं इन्हें कहते हैं शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। ये शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, या आप इसे कह सकते हो बॉन्ड इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि ये बॉन्ड बनाने के अंदर हेल्प कर रहे हैं ना, तो इनको आप बॉन्ड इलेक्ट्रॉन भी बोल सकते हो या शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो भी बोल सकते हो। तो COVALENT BOND क्यों बना? क्योंकि दो एटम ऐसे थे जिन्होंने अपना अपना इलेक्ट्रॉन शेयर किया। यहां से हम एक बात पता लगा सकते हैं कि अगर एक ही इलेक्ट्रॉन का पेयर शेयर हुआ है, यानी कि दोनों ने अपना एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया, तो यहां बनेगा सिंगल बॉन्ड। और अगर सिंगल बॉन्ड बना तो इस बॉन्ड को हम कहेंगे सिग्मा बॉन्ड। सिग्मा बॉन्ड है वो सिंगल बॉन्ड है और ये सिंगल बॉन्ड का एग्जाम्पल है। दूसरा समझिए कि अगर ए और बी ने दोनों ने अपने दो-दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयर किया तो दो-दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे तो यहां बनेगा डबल बॉन्ड। एक सिग्मा बॉन्ड होगा उसके अंदर और एक पाई बॉन्ड होगा, डबल बॉन्ड बन गया। यहां कितने इलेक्ट्रॉन्स का पेयर शेयर हुआ है? तीन। अगर तीन इलेक्ट्रॉन्स एक साथ शेयर किए जा रहे हैं, तीन ए कर रहा है, तीन बी कर रहा है, यहां सॉरी दो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो शेयर हुए हैं दोनों तरफ से, तो दो पेयर हैं। तीन इलेक्ट्रॉन अगर शेयर होंगे तो इसे कहेंगे ट्रिपल बॉन्ड। एक सिग्मा बॉन्ड होगा इसके अंदर और दो पाई बॉन्ड होंगे।
ये ट्रिपल बॉन्ड बन गया। सिग्मा और पाई में से बात करें तो जो सिग्मा बॉन्ड होता है वो स्ट्रांग होता है देन पाई बॉन्ड, और बायोलॉजिकल सिस्टम के अंदर COVALENT BOND है वो सबसे ज्यादा स्ट्रांग होता है। तो अब आप ये सारी चीजें जो है वो एक बार के लिए लिख लें ताकि आपको अच्छे से ये चीजें समझ में आ जाएं। चलिए मैं लिखवा देता हूं। पहला पॉइंट नोट डाउन करिए आप, लिखिए when two atoms, when two atoms share their electrons, when two atoms share their electrons, <clears throat> covalent bond is formed. When two atoms share their electrons, covalent bond is formed. Two atoms share their electron, तो क्या बनता है? यहां बनेगा COVALENT BOND. एक बात, इसके बाद में जो इलेक्ट्रॉन का पेयर बना है शेयरिंग से, एक इलेक्ट्रॉन एक एटम का, दूसरा इलेक्ट्रॉन दूसरे एटम का, तो कम से कम दो इलेक्ट्रॉन तो हो गए, यानी एक पेयर तो हो गया। इसे कहते हैं shared pair of electron. <clears throat> The electron pair, the electron pair is known as shared pair of electron और also known as bond electron. इसको बॉन्ड इलेक्ट्रॉन भी बोल सकते हैं हम और शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी हम यहां पे बोल सकते हैं। इसके बाद में लिखिए covalent bond is the strongest bond in biological system. Covalent bond is the strongest bond in biological system. ये बायोलॉजिकल सिस्टम का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड होता है। फिर इसके बाद में कि ये तीन टाइप का हो सकता है, बेसिकली थ्री टाइप्स का है ये, depending upon the shared pair of electrons, कितने पेयर इलेक्ट्रॉन्स के शेयर हो रहे हैं उसके बेसिस पे ये तीन टाइप का होता है। पहला टाइप है सिंगल बॉन्ड। सिंगल बॉन्ड का मतलब one pair of shared electron. Shared electron का एक पेयर है यहां पे, तो यहां पर आपका जैसे hydrogen hydrogen के बीच का बॉन्ड हम बता सकते हैं। इस बॉन्ड को कहेंगे सिग्मा बॉन्ड। ये एक तरीके का सिग्मा बॉन्ड होता है। दूसरा हम बात करें डबल बॉन्ड की, डबल बॉन्ड के अंदर दो पेयर ऑफ शेयर्ड इलेक्ट्रॉन होगा, जैसे आप ऑक्सीजन के अंदर ले सकते हो। इसमें एक जो बॉन्ड होगा वो होगा सिग्मा बॉन्ड, एक बॉन्ड होगा पाई बॉन्ड। एक सिग्मा बॉन्ड होता है, एक पाई बॉन्ड यहां पे होता है। तीसरा ट्रिपल बॉन्ड हो सकता है, होता ही है ट्रिपल बॉन्ड। और ये जो ट्रिपल बॉन्ड है इसमें तीन पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर किए जाते हैं, जैसे आप नाइट्रोजन गैस के अंदर ले सकते हो। यहां पर दो तो हैं पाई बॉन्ड, एक है सिग्मा बॉन्ड, दो पाई बॉन्ड एक सिग्मा बॉन्ड। अगर आप इन पाई और सिग्मा बॉन्ड के बारे में बात करें तो लिख लीजिएगा नेक्स्ट पॉइंट में, sigma bond is stronger than pi bond. Pi bond के कंपैरिजन में सिग्मा बॉन्ड है वो स्ट्रॉन्गर बॉन्ड होता है। तो ये तो हो गया हमारे पास में एक बार के लिए पाई बॉन्ड और सिग्मा बॉन्ड और कितने इलेक्ट्रॉन्स का पेयर शेयर हुआ है उसके बेसिस पे। अब हम अगर बात करें इन sigma bond, pi bond, single, double, triple bond के बारे में, तो एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा, <clears throat> नो डाउट जहां पर मॉलिक्यूल में ट्रिपल बॉन्ड है यानी कि तीन COVALENT BOND है, वो मॉलिक्यूल सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है, क्योंकि यहां तीन बॉन्ड की एनर्जी है। लेकिन अगर आप इनमें से देखें तीनों बॉन्ड में से, तो तीनों बॉन्ड में से सिंगल बॉन्ड यानी पर बॉन्ड एनर्जी सिंगल बॉन्ड की ज्यादा होती है। यहां पर बॉन्ड एनर्जी ज्यादा है, यहां पर उतनी पर बॉन्ड एनर्जी नहीं है। हां, तीनों बॉन्ड की मिलाकर के एनर्जी ज्यादा है। अभी थोड़ी देर बाद में हम बात करेंगे, तो थोड़ी देर बाद में आपको यह भी चीज बता दूंगा। फिर हम एक बार पिछले वाले चैप्टर से एक और चीज है वो रिकॉल करते हैं और हमको समझ में आएगा कुछ और कॉन्सेप्ट यहां पर क्या हो सकता है। पिछले चैप्टर के अंदर हमने, पिछले लेक्चर के अंदर हमने एक पॉइंट पढ़ा था जिसे कहते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, किस तरीके से काम में लेनी है समझिए। देखो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब होता है कि कोई एटम अपने पास दूसरों के इलेक्ट्रॉन को खींचना चाहता है, यानी कि कोई एटम है वो चाहता है कि वो दूसरों के इलेक्ट्रॉन को भी खींच ले। The tendency to attract the electrons is known as electronegativity and that atom is known as electronegative atom. तो यहां से हम एक कॉन्सेप्ट सीखेंगे।
अगर हम बात करें कि सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम कौन सा है, तो बेसिकली फ्लोरीन है। बट क्योंकि फ्लोरीन है बायोलॉजिकल सिस्टम के अंदर नहीं होता, इसलिए फ्लोरीन को हटा करके हम ऑक्सीजन के ऊपर आ जाते हैं। ऑक्सीजन, <clears throat> उसके बाद में ऐसा कुछ मैंने बताया था, <clears throat> ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर है, फोन सी एस पी एच, ऐसे याद करिएगा इसको। हम बात कर रहे हैं COVALENT BOND की। COVALENT BOND को इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेसिस पे दो पार्ट्स के अंदर हम डिवाइड कर सकते हैं। एक तो होते हैं non polar COVALENT BOND, non polar COVALENT BOND, और दूसरे हम यहां पे लेंगे polar COVALENT BOND, polar COVALENT BOND, non polar and polar. Non polar COVALENT BOND वो बॉन्ड्स होंगे जहां पर कोई भी डाइपोल नहीं बनेगा, यानी कि पार्शियली कोई चार्ज स्पेसिफिक नहीं है, न्यूट्रल टाइप के अगर molecules हैं तो उन्हें हम नॉन पोलर कहेंगे। जैसे एक बार के लिए बात करिए कि मैं अगर कहूं आपसे कि एक बॉन्ड है एन ट्रिपल बॉन्ड एन, एक बॉन्ड है O double bond O, oxygen के अंदर ओ डबल बॉन्ड ओ, इसके अलावा एक बॉन्ड है hydrogen बॉन्ड, एच एच के बीच वाला बॉन्ड है COVALENT BOND, hydrogen के अंदर जो बॉन्ड है वो बॉन्ड, और एक मान लीजिए कार्बन डाइऑक्साइड का बॉन्ड है जहां पर ऐसी कंडीशन आपको देखने को मिलती है। अब ये जो तीन चार टाइप के मैंने यहां पर molecules लिखे हैं, इन molecules के अंदर देखो खास बात क्या है। ऊपर से जो तीन molecules हैं, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और इसके साथ में hydrogen, ये तीनों के तीनों molecules सेम एटम से मिलके बने हैं। Nitrogen nitrogen, oxygen oxygen, hydrogen hydrogen. तो यहां क्या हुआ कि दोनों एटम सेम है, और अगर दोनों के दोनों एटम सेम है तो दोनों एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी सेम है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर दोनों की सेम होगी तो कोई भी एटम दूसरे के इलेक्ट्रॉन को अपने पास नहीं खींच पाएगा, क्योंकि जितना जोर वो लगाएगा उतना ही जोर दूसरा भी लगाएगा, इक्वल लगाएगा। जितने फोर्स के साथ में एक एटम खींचेगा, दूसरा वाला एटम भी तो सेम है, उसकी भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है, तो वो भी सेम एनर्जी के साथ में खींचेगा, फोर्स के साथ खींचेगा। तो यहां क्या है, electronegativity of two atoms are same. यहां तीनों के अंदर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है दोनों एटम्स की, वो सेम है। और ऐसे में अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम होगी तो यहां न्यूट्रल टाइप के molecules होंगे और ऐसे COVALENT BOND को कहेंगे हम नॉन पोलर COVALENT BOND। ये नॉन पोलर टाइप का COVALENT BOND हो गया। जो नॉन पोलर COVALENT BOND बनाते हैं वो वाटर के अंदर डिसोल्व भी नहीं होंगे, वाटर में डिसोल्व नहीं होंगे, क्योंकि एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। कॉन्सेप्ट क्या है? Like dissolves like. Water खुद तो पोलर नेचर का है, कैसे है मैं अभी बताऊंगा पोलर COVALENT BOND के अंदर, तब तक आप यहां फोकस करें। चार हमने एग्जाम्पल लिए थे, चार एग्जाम्पल में से तीन एग्जाम्पल ऐसे हैं जहां दोनों एटम सेम है, दोनों एटम सेम है तो दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है, दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर सेम है तो यहां से दिख जाता है कि ये बनने वाला बॉन्ड है वो non non polar COVALENT BOND होगा। इस मॉलिक्यूल की बात करिए, कार्बन डाइऑक्साइड की। देखो कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर तीन एटम है, कार्बन है, दो ऑक्सीजन है। और हमारा यहां से कॉन्सेप्ट समझिए कि सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी है। अगर हम फ्लोरीन को हटा दें तो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज्यादा है और hydrogen की यहां सबसे कम है। तो ऑक्सीजन क्या करेगा, अपनी तरफ hydrogen के इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, अपनी तरफ कार्बन के एटम को, कार्बन के इलेक्ट्रॉन को खींचेगा। सॉरी, यहां पर hydrogen नहीं है, कार्बन है। तो कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स को अपनी ओर खींचेगा। जब ये ऑक्सीजन इस कार्बन के एटम को खींच रहा है तो यहां बना देता हूं मैं वापस से, देखिए एक ऑक्सीजन अगर कार्बन के इलेक्ट्रॉन को खींचेगा तो इस ऑक्सीजन के ऊपर पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाता है, और साथ ही साथ ये वाला ऑक्सीजन भी जब कार्बन के इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन थे ना चार, दो को ये खींचता है, दो को ये खींचता है। जब दोनों तरफ से सेम फोर्स के साथ कार्बन के इलेक्ट्रॉन्स को खींचा जाएगा तो दो डाइपोल्स हैं वो प्रोड्यूस हो गए। ये भी एक डाइपोल है और ये भी एक डाइपोल है। ये दोनों डाइपोल बन तो गए, लेकिन दोनों डाइपोल एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इधर वाले और इधर वाले एटम की सेम है, इसलिए कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो भी नॉन पोलर की कैटेगरी में आती है। यहां भी जो बॉन्ड का नेचर है वो है नॉन पोलर। तो समझ में आया आपको नॉन पोलर COVALENT BOND क्या होते हैं? जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अगर सेम हो दोनों एटम की तो वहां बनते हैं नॉन पोलर COVALENT BOND। अब समझते हैं हम कि ये पोलर COVALENT BOND क्या होते हैं। पोलर COVALENT BOND समझने के लिए एक एग्जांपल लेते हैं H2O का, वाटर का। वाटर के अंदर क्या केस है देखो, वाटर के अंदर एक तो है ऑक्सीजन और दो है hydrogen. और यहां से देखिए ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, hydrogen की इसकी तुलना में बहुत ज्यादा कम है।
जब कभी भी हम बॉन्ड बनाने की कोशिश करते हैं तो हम ऐसे बनाएँगे, स्ट्रक्चर इसकी मॉलिक्यूलर इस तरीके की कुछ ये स्ट्रक्चर बन जाएगी यहां पर। अगर हम इस स्ट्रक्चर के ऊपर ध्यान दें तो यहां बना लेते हैं। अगर हम इस स्ट्रक्चर के ऊपर ध्यान दें, hydrogen hydrogen ऑक्सीजन, तो किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है? ऑक्सीजन की। इसलिए ऑक्सीजन क्या करेगा, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स को पुल करेगा। अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को पुल करेगा तो इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाता है और इन दोनों पे पार्शियल थोड़ा-थोड़ा पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। बट यहां नेगेटिव चार्ज ज्यादा स्ट्रांग है, तो यहां क्या हुआ, ये वाटर बन गया पोलर नेचर का, it becomes polar in nature, क्योंकि यहां पर एक चार्ज निकल के आया। दूसरा एक और एग्जांपल लीजिए, अगर यहां से हम एक और बात करें, जैसे H2S gas है, H2S gas, यहां पर भी सेम कहानी है। सल्फर की electronegativity as compared to hydrogen काफी ज्यादा है, इसलिए यहां पर भी पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाता है। ये भी बन जाती है पोलर की नेचर की, और ये बॉन्ड को पोलर बॉन्ड कहेंगे हम। फिर इसके बाद में एक और एग्जांपल लेके देखिए, अमोनिया गैस। अगर आप अमोनिया गैस की स्ट्रक्चर देखेंगे तो कुछ इस तरीके की होगी, तीन hydrogen है यहां पर भी, लेकिन नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी hydrogen के इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की कंपैरिजन में बहुत ज्यादा है, इसलिए इस तरफ इलेक्ट्रॉन्स को खींचा जाएगा और जब इलेक्ट्रॉन्स इस तरफ खींचे जाएंगे तो ये भी बन जाता है पोलर नेचर का, तो ये बॉन्ड पोलर बॉन्ड होगा। और ये पोलर बॉन्ड होने की वजह से ammonia gas, H2S gas, ये वाटर के अंदर इजीली डिसोल्व हो जाते हैं। ठीक है, तो क्यों डिसोल्व होते हैं? लाइक डिसोल्व्स लाइक वाला थर्मोडायनेमिक्स का कॉन्सेप्ट होगा यहां पर। अगर दोनों एटम्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है तो बनने वाला COVALENT BOND नॉन पोलर का होगा। यहां एक केस ऐसा है जहां इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम नहीं है, लेकिन जो दो डाइपोल बने हैं वो सेम स्ट्रेंथ के डाइपोल बने हैं, इसलिए वो दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देते हैं। जबकि वहां पर पोलर बॉन्ड बनता है, एक पर्टिकुलर एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत ज्यादा है। तो अब आप लिखिए, there are two types of covalent bonds. There are two types of covalent bonds. Number one, non-polar covalent bonds.
और इसमें लिख लीजिए when the electronegativity of two atoms are same, it results in the formation of non-polar covalent bond. It results in the formation of non-polar covalent bond. दूसरा लिखिए polar covalent bond. Polar covalent bond. When the electronegativity of two atoms are not same, it results in the formation of polar covalent bond. Examples मैंने वहां पे लिखे थे, वो वाले एग्जाम्पल्स आप वापस लिख लीजिएगा। चलिए अब एक और चीज की हम बात करते हैं, बॉन्ड एनर्जी की बात करते हैं। बॉन्ड एनर्जी, और हम बात कर रहे हैं इसमें किलो जूल पर मोल। एक मोल अगर आपके पास में COVALENT BONDS हैं तो उनकी एनर्जी क्या है। देखो यहां पर एक नया चीज आ रहा है, मोल। बहुत सारे बच्चों को मोल कॉन्सेप्ट में थोड़ी दिक्कत आती है। मैं कुछ ही क्लासेस के बाद में आपके सामने मोल कॉन्सेप्ट लेकर के आऊंगा, आपको डेफिनेटली मोल कॉन्सेप्ट समझ में आएगा, एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। और उसके बाद में आपको मोल वाले क्वेश्चंस में भी प्रॉब्लम नहीं होगी, मोल कॉन्सेप्ट के अंदर भी डेफिनेटली प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको बस थोड़ी प्रैक्टिस की फिर जरूरत पड़ेगी, वो आप करिएगा, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। चलिए वापस आते हैं हम बॉन्ड एनर्जी के बारे में। हमने स्टार्टिंग के अंदर कहा था कि अगर हम बात करें COVALENT BONDS की, तो covalent bond, single bond, double bond, triple bond हो सकते हैं, no doubt. No doubt triple bond वाला मॉलिक्यूल सबसे ज्यादा स्टेबल होगा as compare to single bond. लेकिन अगर हम पर बॉन्ड एनर्जी कैलकुलेट करें तो पर बॉन्ड एनर्जी सबसे ज्यादा निकल के आती है सिंगल बॉन्ड वाले की। फॉर एग्जाम्पल आप यहां पे फोकस करिए, अगर मैं कहूं कि hydrogen hydrogen इस तरीके से एक सिंगल बॉन्ड है, तो इस बॉन्ड की पर बॉन्ड एनर्जी है 436 किलो जूल पर मोल। ठीक है, ये इतनी एनर्जी है। अगर मैं बात करूं ऑक्सीजन की, यहां पर हम बात करेंगे एक बार के लिए आ, नाइट्रोजन की बात कर लेते हैं एक बार, एन ट्रिपल बॉन्ड एन, ये देखो ये है किलो जूल पर मोल। नाइट्रोजन वाला समझिए, यहां पे ट्रिपल बॉन्ड है। अगर ये ट्रिपल बॉन्ड की एनर्जी की बात करें तो ये ट्रिपल बॉन्ड वाली एनर्जी इस बॉन्ड एनर्जी की तुलना में काफी ज्यादा है, राइट। लेकिन यहां से अगर आप पर बॉन्ड एनर्जी निकालें, पर बॉन्ड एनर्जी, तो पर बॉन्ड एनर्जी कैसे निकलेगी? ये जो एनर्जी है वो तीन बॉन्ड की है, तीन बॉन्ड मिलाकर के इतनी एनर्जी के हैं, तो पर बॉन्ड एनर्जी निकालेंगे तो आप इसको तीन से डिवाइड करो, कितना आया? इसको कंपेयर करो इसके साथ में। समझ में आया? जब कोई मॉलिक्यूल के अंदर सिंगल बॉन्ड होता है तो सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड एनर्जी ज्यादा है as compare to per bond energy of double bond और ट्रिपल बॉन्ड। तो ये सीधा सा हमारे पास में एक कॉन्सेप्ट निकल के आता है। अब देखिए अलग-अलग जितने भी टाइप के molecules होंगे उनकी बॉन्ड एनर्जी अलग-अलग होगी। अगेन अगर ये बॉन्ड एनर्जी हमें कहीं पर जरूरत पड़ती है तो ये आपको लर्न करनी पड़ेगी, किसी कॉन्सेप्ट से नहीं निकलेगी ये, किसी लॉजिक से नहीं निकलेगी, आपको ये लर्न करनी पड़ेगी। तो ये हो गया हमारे पास बॉन्ड एनर्जी का कॉन्सेप्ट। होपफुली आप लोगों को ये सेशन समझ में आ रहा होगा और मैं हमेशा थैंकफुल रहूँगा आप लोगों का, आप लोग इतना सपोर्ट करते हैं और सबसे बड़ी बात है आप लोग इतना ट्रस्ट करते हैं, तो बस आप अपना ट्रस्ट बनाए रखिएगा। आगे बात करते हैं। <clears throat> एक और पैरामीटर है COVALENT BOND को लेके, इसे कहते हैं बॉन्ड लेंथ। बॉन्ड लेंथ, अब हम समझेंगे कि ये बॉन्ड लेंथ क्या होती है। देखिए अगर बॉन्ड लेंथ की बात करें तो सिंपल कॉन्सेप्ट है। एक COVALENT BOND दो एटम्स के बीच बनता है, एक एटम ये है, एक एटम ये है। सपोज इसे एटम ए बोल देते हैं, इसे एटम बी बोल देते हैं। अब ये जो दोनों के दोनों एटम है, ये है इन दोनों एटम का न्यूक्लियस। न्यूक्लियस होता है जिसके अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। एक एटम के न्यूक्लियस से दूसरे एटम के न्यूक्लियस तक की जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को कहते हैं बॉन्ड लेंथ। इसको बॉन्ड लेंथ कहेंगे। ये बॉन्ड लेंथ की जो यूनिट होती है वो होती है पिकोमीटर। पिकोमीटर यूनिट के अंदर आप इसको निकालते हैं। बॉन्ड लेंथ क्या है? Distance from one nucleus of an atom to the nucleus of another atom. दोनों एटम के बीच में जो, अ, डिस्टेंस है न्यूक्लियस के बीच में, उसे हम कहते हैं बॉन्ड लेंथ। यहाँ से अगर हम बात करें एक न्यूक्लियस से लेकर के एक एटम के शेल तक की डिस्टेंस, इसे कहते हैं कोवेलेंट रेडियस।
कोवेलेंट रेडियस आप इसको बोल देंगे, ये कोवेलेंट रेडियस है। आपको यदि बॉन्ड लेंथ निकालनी हो तो उसके लिए कुछ टेक्निक्स हैं। ये टेक्निक वाली चीजें हम टेक्निक वाली यूनिट के अंदर पढ़ेंगे। अभी मैं कुछ, अ, जो है वो टेक्निक्स के नेम इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, खाली आप लोग यहां से फोकस करिए। स्पेक्ट्रोस्कोपी से पढ़ी जा सकती है ये चीजें, स्पेक्ट्रोस्कोपी। दूसरा एक और टेक्निक है x ray diffraction, x ray diffraction. और तीसरा एक और है इलेक्ट्रॉन डिफ्रैक्शन टेक्निक। तो ये तीन टेक्निक से आप बॉन्ड लेंथ है वो पढ़ सकते हो। कभी-कभी ऐसा भी हो जाएगा देखिए कि मॉलिक्यूल के अंदर एक एटम है वो छोटा है और मॉलिक्यूल के अंदर जो दूसरा एटम है वो इससे काफी बड़ा है। एक एटम छोटा है, एक एटम बड़ा है। <coughs> सॉरी, एटम चाहे छोटा हो या एटम चाहे बड़ा हो, न्यूक्लियस तो दोनों के पास में होगा। ये एटम ए है, ये एटम बी है, न्यूक्लियस तो दोनों के पास में होगा। तो यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है इसे कहते हैं हम बॉन्ड लेंथ। ये बॉन्ड लेंथ है और ये पहले एटम की रेडियस होगी, covalent radius of atom A, और ये है covalent radius of atom B. तो अगर साइज अलग-अलग हो एटम की तो उनकी रेडियस छोटी और बड़ी हो सकती है, और अगर साइज दोनों एटम की सेम है तो उनकी रेडियस है वो सेम होती है। चलिए अब इसके अंदर लिखिए, बॉन्ड लेंथ की डेफिनेशन लिख लीजिए। लिखिए, it is the distance between the nuclei of two atoms in a molecule which are bound together with covalent bond. It is measured by spectroscopy, X-ray diffraction and electron diffraction technique. इनसे मेजर की जाती है। The unit of bond length is picometer unit. ये पिकोमीटर यूनिट होती है। तो ये तो हो गया हमारे पास में बॉन्ड लेंथ का कॉन्सेप्ट। अब एक और छोटा सा बढ़िया सा कॉन्सेप्ट निकल के आ रहा है सामने, इसे कहते हैं बॉन्ड एंगल। आप हेडिंग डाल सकते हो बॉन्ड एंगल। अभी देखते हैं क्या होता है ये बॉन्ड एंगल, ये भी बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है। Next is bond angle. Bond angle, हम <clears throat> बात कर रहे हैं COVALENT BONDS की, और COVALENT BONDS के अंदर कभी-कभी क्या होगा कि एक कंप्लीट मॉलिक्यूल के अंदर दो से ज्यादा एटम होंगे। जैसे हम बात करें hydrogen की, तो यहां तो देखो <clears throat> दोनों ही एटम है, दो ही एटम है यहां पे। अगर हम बात करें यहां पे नाइट्रोजन की, तो नाइट्रोजन के अंदर दो ही एटम है। आप बात करिए वाटर की, H2O की, वाटर के अंदर तीन एटम्स हैं, देर आर थ्री एटम्स, ये तीन एटम है यहां पे, क्लियर। अब इस एटम की अगर स्ट्रक्चर देखो तो आपको, इस मॉलिक्यूल की अगर स्ट्रक्चर देखो, वाटर मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर देखो, तो एक छोटी सी चीज समझ में आएगी। और वो छोटी सी चीज क्या है? वाटर के कंप्लीट मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन एटम ऐसा एटम है जिसने दो एटम के साथ बॉन्ड बनाया है, जबकि दोनों hydrogen ऐसे एटम है जिसने एक ही एटम के साथ बॉन्ड बनाया। फॉर एग्जांपल, ये रहा ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन के साथ में hydrogen ने पहले वाले ने बॉन्ड बनाया और hydrogen दूसरे वाले ने बॉन्ड बनाया। तो इस स्ट्रक्चर को देख के हम क्या कहेंगे कि hydrogen तो एक एटम के साथ ही बॉन्ड बना रहे हैं, ये hydrogen भी सिंगल बॉन्ड बनाता है, ये hydrogen भी सिंगल बॉन्ड बनाता है, लेकिन ऑक्सीजन तो दो एटम के बीच में, दो एटम के साथ बॉन्ड बना रहा है। तो यहां पर ऑक्सीजन एटम को कहेंगे सेंट्रल एटम। ये सेंट्रल एटम है, सेंटर का एटम है तो सेंट्रल एटम हो गया ये। सेंट्रल एटम अपने दोनों तरफ बॉन्ड बनाता है, और जब ये अपने दोनों तरफ बॉन्ड बना रहा है तो यहां पर कुछ एंगल निकल के आता है। इस एंगल को कहते हैं बॉन्ड एंगल। बॉन्ड एंगल जैसे अगर इसकी बात करें वाटर की तो 104.5 डिग्री का होता है ये, ये इसके बॉन्ड एंगल की जो है वो वैल्यू है। अब जितने भी और ऐसे molecules होंगे, कार्बन डाइऑक्साइड है, उनके अंदर H2S है, उनके अंदर भी अलग-अलग वैल्यू के बॉन्ड एंगल होंगे। आप छोटा सा एक बार सोच के देखिए कि इस बॉन्ड एंगल का क्या इंपॉर्टेंस हो सकता है। अगर यहां 90 डिग्री का बॉन्ड एंगल होता सपोज, तो ये मॉलिक्यूल की स्ट्रक्चर ऐसी बनती 90, 90 डिग्री का। अगर यहां पर 180 डिग्री का बॉन्ड एंगल होता तो स्ट्रक्चर ऐसी बन जाती। इसका मतलब क्या हुआ, बॉन्ड एंगल किस चीज में हेल्प कर रहे हैं? बॉन्ड एंगल हेल्प करते हैं to determine the shape of molecule.
इसको भी स्पेक्ट्रोस्कोपी से आप स्टडी कर सकते हो। ये आपको एक मॉलिक्यूल की शेप बताएँगे, ऐसा मॉलिक्यूल जिसके अंदर एक सेंटर के अंदर एटम है और वो सेंट्रल एटम ने बॉन्ड बना रखा है दो साइड के अंदर। तो आप बॉन्ड एंगल के अंदर कुछ लिख लीजिए, दो लाइनें लिखिए। It is the angle between, it is the angle between the central atom and other atoms orbital, <clears throat> other atoms orbital. It helps in the determining the shape of molecule. ये शेप बताने के काम आता है। And it is determined by spectroscopy. Spectroscopy से आप पता लगा सकते हो कि यहां पर क्या जो है वो बॉन्ड का एंगल बनेगा, शेप कैसी बनेगी, इसका पता हम लगा सकते हैं। तो ये हुआ हमारे पास में बॉन्ड एंगल के बारे में कॉन्सेप्ट। अब नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे बॉन्ड का ऑर्डर, बॉन्ड ऑर्डर। देखो ये बॉन्ड ऑर्डर क्या होता है, अभी इधर वाली चीजें छोड़ देते हैं, बॉन्ड ऑर्डर क्या रहेगा बात करते हैं। बॉन्ड ऑर्डर का सिंपल सा मतलब होता है number of bonds in a molecule, number of bonds in a molecule. एक मॉलिक्यूल के अंदर कितने नंबर ऑफ बॉन्ड्स हैं, फॉर एग्जांपल कितने बॉन्ड्स हैं, एक, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगा एक, बॉन्ड ऑर्डर वन। अगर हम बात करें नाइट्रोजन की तो इसके अंदर बॉन्ड ऑर्डर तीन हो जाएगा। ऑक्सीजन की बात करिए दो हो जाएगा। तो जितने भी नंबर ऑफ बॉन्ड्स हैं उतने ही यहां पर हो जाते हैं बॉन्ड के order. Number of bonds in a molecule is known as bond order. तो ये आप आराम से यहां पे लिख सकते हैं। चलो ये भी बड़ा सिंपल सी चीज थी। नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर आते हैं, नेक्स्ट पैरामीटर पे आते हैं। हम, आ, COVALENT BOND पढ़ रहे हैं और COVALENT BOND के अंदर हम COVALENT BOND के प्रॉपर्टीज डिस्कस कर रहे हैं, क्या-क्या पैरामीटर्स हैं इसके। एक और पैरामीटर जो यहां निकल के आता है बहुत अच्छा सा है, इसे कहते हैं बॉन्ड एंथैल्पी।
बॉन्ड एंथैल्पी। ये बॉन्ड एंथैल्पी क्या है, चीज समझती है। बॉन्ड एंथैल्पी का मतलब यह हुआ, अगर आपसे पूछा जाए कि आपको एक मोल बॉन्ड्स को तोड़ना है पर्टिकुलर टाइप के, मिक्स होके नहीं, ऐसे मिक्स करके नहीं कि कुछ बॉन्ड hydrogen के तोड़ने हैं, कुछ नाइट्रोजन के तोड़ने हैं या कुछ ऑक्सीजन के तोड़ने, मिक्स करके नहीं तोड़ने, पर्टिकुलर टाइप के hydrogen के एक मोल बॉन्ड्स को अगर तोड़ना हो तो आपको कितनी एनर्जी की रिक्वायर्ड है, इसे कहते हैं बॉन्ड एंथैल्पी। आप डेफिनेशन लिखिए, आपको समझ में आएगा। बॉन्ड एंथैल्पी का मतलब होता है amount of required energy, amount of required energy to break, to break 1 mole bonds of particular type, particular type. तो पर्टिकुलर टाइप्स के आपको एक मोल बॉन्ड तोड़ने हैं। जैसे आप समझिए hydrogen गैस के अगर आपको एक मोल बॉन्ड तोड़ने हैं और जिससे hydrogen के दोनों एटम्स अलग-अलग हो जाएँ, तो इसके लिए आपको बॉन्ड एंथैल्पी जो यूज करनी पड़ेगी एनर्जी, ये है 435.8 किलो जूल पर मोल। इतनी एनर्जी चाहिएगी इनको तोड़ने के लिए। यानी आप अगर पहले वाले कॉन्सेप्ट के ऊपर आए तो ये बॉन्ड एनर्जी तो है, ये बॉन्ड एनर्जी तो होती है, so bond enthalpy bond energy है। उसके बाद में अगर आप ऑक्सीजन गैस की बात करें, ऑक्सीजन गैस के अंदर डबल बॉन्ड होंगे तो इसकी जो बॉन्ड एंथैल्पी आएगी 498 किलो जूल मोल इनवर्स आ रही है या पर मोल आ रही है 498 के आसपास। इसके साथ नाइट्रोजन की देख लीजिए, नाइट्रोजन की अगर हम बात करें तो यहां पर आएगी इसकी बॉन्ड एंथैल्पी 946 किलो जूल मोल इनवर्स पर मोल। यह होती है बॉन्ड एंथैल्पी, बॉन्ड के अंदर तोड़ने वाली, बॉन्ड को तोड़ने के लिए जो रिक्वायर्ड है वो वाली। चलिए अब हम बात करते हैं एक और पैरामीटर की। बहुत अच्छा सा एक और पैरामीटर है, यदि हम बात करेंगे, अ, एक सिंपल पैरामीटर की जिसका नाम है resonance structure. Resonance structure, resonance structure क्या होती है <clears throat> discuss करेंगे एक सेकेंड। रेजोनेंस स्ट्रक्चर से पहले हम एक छोटी सी चीज और डिस्कस करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि कुछ एटम्स मिलकर जब बॉन्ड बनाते हैं तो उन एटम्स का अरेंजमेंट एक्सप्लेन करने के लिए हम एक से ज्यादा स्ट्रक्चर्स को यूज कर सकते हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा उस एटम की प्रॉपर्टीज पर, उस मॉलिक्यूल की प्रॉपर्टीज पर। फॉर एग्जाम्पल, मैंने आपसे यह कहा कि अपने पास एक ओजोन मॉलिक्यूल है, ओजोन का मॉलिक्यूल है O3। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इसकी स्ट्रक्चर बताइए, स्ट्रक्चर कैसी है, तो आप सिंपली ये बता सकते हो कि भाई इसमें तीन ऑक्सीजन एटम्स है, तीनों ऑक्सीजन के एटम है। इन तीन ऑक्सीजन एटम्स में से दो एटम तो डबल बॉन्ड से जुड़े हैं, एक एटम सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है। ये स्ट्रक्चर है। यदि मैं आपसे कहूँ कि इसकी मॉलिक्यूलर प्रॉपर स्ट्रक्चर बताइए, तो आप में से कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो कहेंगे कि सर इस ऑक्सीजन की मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर में डबल बॉन्ड इस तरफ है और सिंगल बॉन्ड इस तरफ है। जो डबल बॉन्ड हमने बनाया वो उसकी बॉन्ड लेंथ है 121 पिकोमीटर, और जो सिंगल बॉन्ड बनाया वो है 148 पिकोमीटर। तो जब आपसे कहा गया कि ओजोन गैस की मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर बताइए, तो आपने कहा कि ओजोन गैस के मॉलिक्यूल के अंदर एक डबल बॉन्ड होता है, एक सिंगल बॉन्ड होता है, एक डबल बॉन्ड एक सिंगल बॉन्ड। जब स्ट्रक्चर बनानी हो तो डबल बॉन्ड किसी ने इधर बना दिया, सिंगल बॉन्ड उधर बना दिया। लेकिन तभी कोई दूसरा स्टूडेंट ये कहता है कि यदि सर हम एक स्ट्रक्चर ऐसी बना दें जिसमें डबल बॉन्ड इस तरफ रखें और सिंगल बॉन्ड इस तरफ रखें, इसमें भी लेंथ है वो उतनी ही रहेगी 121 पिकोमीटर और 148 पिकोमीटर। तो बताओ ये स्ट्रक्चर सही है या ये स्ट्रक्चर सही है, या ये स्ट्रक्चर गलत है या ये स्ट्रक्चर गलत है? तो आंसर आएगा कोई भी स्ट्रक्चर गलत नहीं है। अगर आप ये स्ट्रक्चर बनाते हो तो भी आपको वही इंफॉर्मेशन मिल रही है, और वो स्ट्रक्चर बनाते हो तभी भी आपको वही इंफॉर्मेशन मिल रही है।
It simply means कि जब एक मॉलिक्यूल की एक से ज्यादा स्ट्रक्चर्स पॉसिबल है तो हम एक एवरेज स्ट्रक्चर बनाते हैं, एवरेज स्ट्रक्चर। उस एवरेज स्ट्रक्चर को ही रेजोनेंस स्ट्रक्चर बोलते हैं। जैसे अब मैं कहूँगा कि ये रहा आपके तीन ऑक्सीजन के एटम, कोई कह रहा है डबल बॉन्ड इधर बनाओ, कोई कह रहा है डबल बॉन्ड इधर बनाओ। दोनों ऑक्सीजन में एक एक सिंगल बॉन्ड तो है ही, और जो एक डबल बॉन्ड था उस डबल बॉन्ड को हमने दोनों के अंदर डिवाइड कर दिया, बांट दिया, तो ये बन गया एक पार्शियल डबल बॉन्ड। और अब जो बॉन्ड लेंथ निकल के आई 128 पिकोमीटर और ये भी 128 पिकोमीटर। इस स्ट्रक्चर को कहते हैं रेजोनेंस स्ट्रक्चर। ये रेजोनेंस स्ट्रक्चर होती है। तो जब एक से ज्यादा मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स पॉसिबल हो उस समय हम बनाते हैं रेजोनेंस स्ट्रक्चर, यानी कि एवरेज स्ट्रक्चर। आप डेफिनेशन लिखिए इसके अंदर, लिखिए whenever a single Lewis structure is not sufficient, whenever a single Lewis structure is not sufficient to describe a molecule accurately, a number of similar structures, a number of similar structures with similar energy, position of nuclei, bonding and non-bonding pairing of electrons are taken <clears throat> as a structure of the hybrid which describe the molecule accurately, which describe the molecule accurately. तो इसे हम क्या कहेंगे? Resonance structure. एक और एग्जांपल जो हम बचपन से पढ़ते आए हैं, बेंजीन वाला। बेंजीन के अंदर देखो छह हमारे पास एटम्स होंगे जो इनके कॉर्नर के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। अब हमको यह पता है कि यहां पर छह बॉन्ड्स हैं, इनमें से आपको तीन जगह पे डबल बॉन्ड बनाने हैं और तीन जगह सिंगल बॉन्ड रखने हैं। तो ये बन गई बेंजीन की एक स्ट्रक्चर। लेकिन आपसे कोई कह सकता है कि अगर ये स्ट्रक्चर पॉसिबल है तो ये स्ट्रक्चर भी तो पॉसिबल है, आप इधर और इधर और इधर बना दीजिए। डबल बॉन्ड का आपने पोजीशन चेंज किया तो आपसे कहा जाएगा कि देखिए एक एवरेज स्ट्रक्चर ले लेते हैं जो एक मॉलिक्यूल को कंप्लीटली एक्सप्लेन करेगी, एक्यूरेटली एक्सप्लेन करेगी, इसे कहते हैं रेजोनेंस स्ट्रक्चर। तो यह है COVALENT BOND के बारे में, उसकी bond energy, bond enthalpy, bond का एंगल, बॉन्ड की लेंथ, उसकी रेडियस कोवेलेंट वाली, रेजोनेंस स्ट्रक्चर, बॉन्ड कब बनता है, ये स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्ड है, ये सारी की सारी बातें हैं जो हमारे पास में COVALENT BOND से रिलेटेड है।
सो, आज के लेक्चर के अंदर इतना ही। Thank you so much. बहुत जल्दी हम मिलने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ में। अब मैं आप लोगों से एक छोटी सी जो है वो आपकी ओपिनियन जानना चाहता हूं। मैं ये सोच रहा हूं कि biochemistry है ये तो यूनिट वाइज चलती रहेगी और कंप्लीट हम इसको जरूर करेंगे। साथ ही साथ अगर मैं आपको एक और यूनिट प्रोवाइड कराना चाहूं, क्योंकि गेट का एग्जाम सामने आ रहा है, महाराष्ट्र सेट का एग्जाम सामने आ रहा है और लग रहा है कि राजस्थान सेट भी होने वाला है, तो आप मुझे ये बताइए कि biochemistry के साथ साथ मैं आपको एक कंप्लीट यूनिट जो जल्दी जल्दी मैं आपको रिकॉर्ड करके दे दूं, वो इकोलॉजी होनी चाहिए या एवोल्यूशन होना चाहिए। तो चलिए आप लोग मुझे बता दीजिएगा। तब तक के लिए thank you so much. आप चैनल संभालिए, मैं आपके वीडियोज संभालता हूं। Thank you.